नमस्कार, welcome you guys once again, स्वागत है आप सभी का फिर से। चलिए स्टार्ट करते हैं, शुरुआत करते हैं। हम पिछले वीडियो में क्या पढ़ रहे थे? हम पढ़ रहे थे हम टर्मिनल analysis के जो हमारे peptides होंगे उसमें एन टर्मिनल और C terminal analysis. उसमें भी हमारा एन टर्मिनल analysis चल रहा था, जिसमें हम दो विधि पढ़ चुके थे, सेंगर्स विधि और एक है एडमंड्स विधि। ठीक है, आज हम एक और विधि पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है डेंसिल विधि। एन टर्मिनल analysis चल रहा था हमारा, क्या चल रहा था? एन टर्मिनल analysis चल रहा था, जिसमें आज हम पढ़ने वाले हैं डेंसिल विधि। इस विधि को डेंसिल विधि क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें जो रिएजेंट यूज़ किया जाता है उसका नाम है डेंसिल क्लोराइड, उसके आधार पर इसको डेंसिल विधि कहते हैं। इसमें क्या यूज़ किया जाता है, यहाँ लिख सकते हैं हम कि इस विधि में, इस विधि में five dimethyl amino naphthalene, five dimethyl amino naphthalene sulfonyl one chloride का प्रयोग एन टर्मिनल विश्लेषण के लिए, विश्लेषण के लिए किया जाता है। बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ेंगे क्योंकि इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि जो इंपॉर्टेंट थी वो थी सेंगर्स और आपकी एडवांस विधि। ठीक है, ये इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस रिएक्शन सेम टू सेम वैसे ही होंगे जैसा अभी तक आप करते आए थे, जैसा सेंगर्स विधि में होता है, जैसा एडवांस विधि में होता है वैसे ही। लेकिन ये रिएजेंट क्या है वो देखना ज़रूरी है। तो ये जो रिएजेंट है वो ये है, नेप्थलीन का नाम आ रहा है उसमें, तो इसका मतलब नेप्थलीन होगी, बना ली नेप्थलीन। नेप्थलीन में क्या बना हुआ है? सल्फोनिल वन क्लोराइड, यानी कि वन पोजीशन पर सल्फोनिल क्लोराइड होगा और five position, one two three four five, यानी कि यहाँ पर होगा कौन? डाई मिथाइल अमीन, यानी कि एन एम ई और एम ई, ये होगा डाई मिथाइल अमीन, ये हो गया। और इस पर कौन सा होगा? सल्फोनिल क्लोराइड, यानी कि S O two C L. इसका नाम है डेंसाइल क्लोराइड। इसको क्या बोलते हैं? ये जो रिएजेंट है इसका पूरा नाम है five di methyl amine amino नेप्थलीन वन सल्फोनिल क्लोराइड, ठीक है, क्या है? वन सल्फोनिल क्लोराइड। अच्छा वन वहाँ लगा दिए, सही कर लेना भैया, वन सल्फोनिल क्लोराइड। यहाँ इसका दूसरा नाम भी इसी को बोलते हैं हम, डेंसिल क्लोराइड। क्या नाम है इस रिएजेंट का? डेंसिल क्लोराइड, इसीलिए इसको डेंसिल विधि यूज़ किया जाता है। जैसा कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पर नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन के पास लोन पेयर होते हैं, और यहाँ पर कौन है? S O two C L, यहाँ पर लीविंग ग्रुप है, है ना। इसका मतलब अटैक कहाँ पर होगा? अटैक इस पोजीशन पर होगा, जैसे एफ डी एन बी में हुआ था, ये ग्रुप बाहर निकल जाएगा और इसकी जगह कौन जुड़ जाएगा? हमारा जो amino acid है वो, यानी कि यहाँ पर हम जैसे जो भी हमारे पेप्टाइड के साथ रिएक्शन कराएंगे तो यहाँ पर कौन जुड़ जाएगा? एमिनो ग्रुप आकर जुड़ जाएगा। तो ये रिएजेंट यहाँ पर यूज़ किया जाता है और ये जो विधि है काफ़ी यूज़ की जाती है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि इस विधि का व्यापक उपयोग किया जाता है क्योंकि, क्योंकि डेंसिल प्रदीप्तिशील होता है। मतलब जो डेंसिल इसके साथ जो जुड़ेगा अमीनो अम्ल, तो ये क्या करता है? प्रदीप्ति, यानी थोड़ी सी लाइट उत्पन्न करता है। अगर थोड़ी सी भी मात्रा में उत्पन्न हो रही होगी तो हम फ्लोरोसेंट टेक्निक्स जो होती है उसकी सहायता से इसका मापन कर सकते हैं, इसकी पहचान कर सकते हैं। तो हम यहाँ लिख सकते हैं अत्यधिक क्या होता है? प्रदीप्तिशील होता है, जिससे लिख सकते हैं जिससे एक टेक्निक होती है जिसे बोलते हैं फ्लोरोमीट्री, जिससे अगर कोई प्रदीप्तिशील पदार्थ है उसका पता लगाया जा सकता है आसानी से। तो कौन सी टेक्निक है? फ्लोरोमीट्री, जिसे, जिससे फ्लोरोमीट्री द्वारा, फ्लोरोमीट्री द्वारा अगर सूक्ष्म मात्रा में भी हो रहा होगा तो उसका भी पता लग जाता है। तो हम ये लिख सकते हैं जिससे फ्लोरोमीट्री द्वारा सूक्ष्म मात्राओं में, सूक्ष्म मात्राओं में होने पर भी, होने पर भी डेंसिल व्युत्पन्नों को या व्युत्पन्नों की पहचान की जा सकती है। इसका क्या मतलब है? अगर जो बन रहा है यानी डेंसिल का जो सब्सटीट्यूट बनेगा amino acid से बना हुआ, वो अगर थोड़ी सी मात्रा में भी बन रहा होगा तो भी क्या होगी, उसकी पहचान की जा सकती है। किसके द्वारा? फ्लोरोमीट्री द्वारा। इसलिए इस विधि का यूज़ बहुत ज़्यादा किया जाता है कि भले ही थोड़ा सा प्रोडक्ट बन रहा हो लेकिन अंदाज़ आप लगा सकते हैं, यानी कि उसका एनालिसिस आप कर सकते हैं। बाकी में तो हमें प्रोडक्ट हाई मात्रा में चाहिए होता है तभी तो उसका एनालिसिस करेंगे जब ज़्यादा मिलेगा, या तो कम भी मिलेगा उसमें भी काम चल जाएगा। तो नोट कीजिए, और यहाँ पर क्या होगा, अमीनो एसिड यहाँ आकर जुड़ेगा। दिख रहा होगा आपको लीविंग ग्रुप, यानी कि कोई भी पेप्टाइड होगा वो रिएक्ट करेगा इसके साथ। पूरी विधि तो नहीं दिखा रहे हम, यहाँ देख देते हैं N M E, N M E, इस ग्रुप पे तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला, बाकी जो भी अमीनो एसिड रिएक्ट करेगा वो यहाँ करेगा। इसको मैं ऐसे लिख सकती हूँ S double bond O double bond O, यहाँ पर है सी एल। तो मान लो कोई भी अमीनो एसिड है, पेप्टाइड है, ठीक है, मैं ऐसे लिख दूँ एन एच सी होगा, यहाँ पर आर होगा, यहाँ पर एच होगा, यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ होगा, फिर ये किसी और पेप्टाइड से जुड़ा होगा तो मैं यहाँ लिख दूँ ऐसे पेप्टाइड चेन होगी लॉन्ग, क्या होगी, पेप्टाइड चेन, और अमीनो एसिड होंगे। तो क्या होगा, नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन के पास क्या होते हैं, लोन पेयर, तो ये अटैक करेंगे सल्फर पर, ठीक है, ये ऊपर जाएगा बॉन्ड ऑक्सीजन पर, फिर वापस नीचे आएगा और यहाँ से कौन बाहर निकल जाएगा, सी एल बाहर निकल जाएगा, और फिर इसका जल अपघटन हो जाएगा। यहाँ से क्या हो जाएगा, जल अपघटन हो जाएगा, और जल अपघटन हो जाएगा तो आप जानते ही हो क्या होगा, ठीक है। पूरा रिएक्शन नहीं दिखा रहे, बता रहे हैं क्या होगा, क्योंकि बहुत लॉन्ग पड़ जाएगा इसको लेकर जाने। ये रिएक्शन होगा, इसके बाद यहाँ से जल अपघटन हो जाएगा, और जल अपघटन हो जाएगा तो केवल ये क्या बन जाएगा, सी ओ ओ एच बन जाएगा, और ये ग्रुप यहाँ आकर जुड़ जाएगा, मतलब कुछ ऐसा डेरिवेटिव बन जाएगा, कुछ ऐसा डेरिवेटिव बन जाएगा एस ओ टू, और यहाँ पर जुड़ जाएगा एन एच सी, यहाँ पर जो भी आर ग्रुप है आर एच, और यहाँ पर सी ओ ओ एच। तो इस तरह से ये क्या बन जाएगा, ये डेंसिल डेरिवेटिव बन जाएगा, क्योंकि ये क्या था पूरा, ये तो था हमारा डेंसिल, ये क्या है डेंसिल क्लोराइड, और ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा डेंसिल डेरिवेटिव, ठीक है। और ये अगर थोड़ी सी भी मात्रा में बन रहा है, यानी सूक्ष्म मात्रा में भी बन रहा है, तो भी इसका पता लगाया जा सकता है। तो इस तरह से सेम जिस तरह से पिछली वीडियो में क्या था, इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, तो आपको इतने ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत है नहीं, बस यही पूछ सकते हैं कि कौन सा रिएजेंट यूज़ किया जाता है, और इस तरह से यहाँ पर अमीनो एसिड इससे आकर जुड़ जाएगा, इसका आप एनालिसिस करके पता लगा सकते हैं, और बाकी का जल अपघटन की वजह से पूरी चेन जो है वो आगे विखंडित हो जाती है। तो नोट कीजिए, फिर हम देखते हैं अगला मेथड। जो एन टर्मिनल एनालिसिस है वो तो हो गया है आपका खत्म, ठीक है। अब हम जो पढ़ेंगे वो है सी टर्मिनल एनालिसिस, वो कैसे करेंगे। तो एन टर्मिनल एनालिसिस में तीन मेथड्स थे इंपॉर्टेंट जो कि आपने पढ़ लिए। अब हम सी टर्मिनल एनालिसिस देखेंगे। तो अब हम देखेंगे सी अंतस्थ एमिनो अम्ल विश्लेषण।
एमिनो अम्ल निर्धारण, यानी कि c terminal analysis कैसे करते हैं। जिस तरह से एन टर्मिनल एनालिसिस किया था कुछ रिएजेंट्स का यूज़ करके, उसी तरह से आप c terminal analysis कर सकते हो, ऐसा आप सोच सकते हो। लेकिन ऐसा होता नहीं है। इसमें जो केमिकल मेथड्स जो हम अभी तक एन टर्मिनल में यूज़ कर रहे थे वो यूज़ किए गए तो बहुत ज़्यादा सफल नहीं पाए गए, यानी कि बहुत ज़्यादा रिएजेंट ऐसे नहीं है जो c terminal analysis करते हो। तो फिर इसमें कौन सी विधि यूज़ की जाती है, इसका एनालिसिस कैसे किया जाता है? तो इसका एनालिसिस करने के लिए एंजाइम्स का यूज़ किया जाता है। ठीक है, यहाँ पर जो एनालिसिस करना है वो एंजाइम्स की मदद से होता है। एंजाइम्स तो आप जानते ही होंगे क्या होते हैं, जो आपकी बॉडी में बनते हैं, है ना, एंजाइम्स, उनका यूज़ किया जाता है। तो वो क्या करते हैं, को एंजाइम्स जो होते हैं पूरी चेन यानी पेप्टाइड चेन जो होती है उसको पूरी को विखंडित नहीं करते, केवल कुछ विशेष जगहों पर अटैक करते हैं। तो इसी अटैक को लेकर अलग-अलग तरह के एंजाइम्स यूज़ किए जाते हैं। तो यहाँ पर जो हम विधि यूज़ करते हैं, केमिकल की बजाय एंजाइमेटिक विधि ज़्यादा यूज़ होती है। एक केमिकल विधि भी है जब हम इसका हाइड्रोजिनालिसिस कराते हैं, यानी कि इसके हाइड्रोजन के साथ अभिक्रिया कराते हैं। तो देखते हैं कैसे होगा। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि c terminal विश्लेषण विश्लेषण के लिए विश्लेषण के लिए रासायनिक विधियां उपयुक्त नहीं पाई जाती हैं, नहीं पाई जाती हैं, इसलिए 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 क्या होता है, इसीलिए एंजाइम्स का प्रयोग c terminal विश्लेषण में अधिक होता है, अधिक होता है। किसका प्रयोग अधिक होता है? एंजाइम्स का प्रयोग अधिक होता है। ठीक है, तो अतः हम कह सकते हैं कि एंजाइम्स के उपयोग द्वारा, यहाँ से लिख सकते हैं कि कुछ एंजाइम्स, कुछ एंजाइम्स ऐसे होते हैं जो पेप्टाइड का विशिष्ट स्थानों पर, विशिष्ट स्थानों पर विदलन करते हैं, ठीक है, कुछ एंजाइम्स ऐसे होते हैं जो कुछ स्पेशल जगहों पर, विशिष्ट स्थानों पर ही क्या करते हैं, विदलन करते हैं, उनको काटते हैं, है ना। तो इसीलिए कुछ जो हम एंजाइम्स हैं वो क्या इनका यूज़ ज़्यादा करते हैं। तो कौन-कौन से एंजाइम्स हैं, कौन-कौन सी विधियां हैं, वो हम देखेंगे। सबसे पहले हम इसका केमिकल मेथड देखेंगे। केमिकल मेथड जो कि ज़्यादा यूज़फुल नहीं है c terminal analysis के लिए, लेकिन एक हम यूज़ करते हैं जिसका नाम है हाइड्राजीनालिसिस। हाइड्राजीनालिसिस, यहाँ बोले हिंदी में तो हाइड्रेजनीकरण, ठीक है, नाम से ही समझ गए होंगे किसके साथ रिएक्शन कराएंगे, हाइड्राजीन के साथ। मान लो कोई पेप्टाइड चेन है, जैसे कि ये है एन एच टू सी, कोई भी amino acid जुड़े हुए हो सकते हैं, हम तो एक नॉर्मल पेप्टाइड चेन ले लें, C double bond O N H C C double bond O R H N H C R H और यहाँ पर जुड़ा होगा इसके साथ सी ओ ओ एच। इसकी रिएक्शन हम किसके साथ कराते हैं, हाइड्रोजन। क्या होता है hydrazine, N H two N H two, ठीक है। और कैसा भी लेते हैं, एनहाइड्रस, निर्जल हाइड्रोजन लेते हैं। कितने भी हाइड्रोजन हो सकते हैं, हमने एक लिखा तो एक नहीं होता, एन मोल्स। एन मोल्स मतलब ये डिपेंड करता है कि आपकी पेप्टाइड चेन में कितने amino acids जुड़े हुए हैं। तो एक्सेस में लेते हैं, या एन मोल्स लिखने की जगह हम यहाँ लिख सकते हैं एक्सेस। हाइड्रोजन कैसे लिया जाता है, आधिक्य में लिया जाता है, काफ़ी मात्रा में लिया जाता है। तो होगा क्या कि ये पूरी की पूरी पेप्टाइड चेन को अपघटित कर देता है। कैसे, यहाँ पर क्या है भाई, नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है, तो मान लो यहाँ अटैक करेगा, ये ऊपर गया, नीचे गया और ये चेन क्या होगी, टूट जाएगी। ऐसे ही एक और मॉलिक्यूल होगा, वो इस कार्बोनिल ग्रुप पर अटैक करेगा, ये ऊपर गया, नीचे गया और ये वाली चेन टूट जाएगी। तो इस तरह से सारे अमीनो एसिड अलग-अलग हो जाएंगे और हमें क्या प्राप्त होगा, एक तो यहाँ से क्या प्राप्त होगा, एक तो ये प्राप्त होगा N H two C R H और यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ और इससे कौन जुड़ जाएगा, हाइड्रोजन, यानी एन एच और एन एच टू। एक तो ये जुड़ जाएगा, यहाँ से एक एच निकलेगा, वही तो इस पर जाएगा, इस वाले, सॉरी वही तो इस पर जाएगा नाइट्रोजन पर। एक तो ये मिला, साथ में कौन मिला, एक तो ये वाला N H two, N H two C R H और यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ, फिर से N H, N H two, ये मिला। और साथ में कौन मिलेगा, साथ में ये amino acid मिलेगा जो कि N H two C आर एच और सी ओ एच। तो आप देख सकते हैं कि क्या हुआ, पूरी की पूरी पेप्टाइड चेन टूट गई और हमें क्या मिला, एक खास चीज़ देखने को मिली क्या, कि जो सी टर्मिनल पर अमीनो अम्ल मौजूद था उसका हाइड्रोजन नहीं बना, बाकी ये जो दोनों थे उससे पहले जितने भी अमीनो एसिड जुड़े हुए थे उन सबका हाइड्रोजन प्राप्त होता है ना, सबके साथ हाइड्रोजन जुड़ी हुई है तो सबका हाइड्राजोन प्राप्त होता है। केवल जो सी टर्मिनल पर अमीनो एसिड था वो मुक्त अवस्था में प्राप्त हुआ है, बिल्कुल प्योर अमीनो एसिड प्राप्त हुआ है, है ना, ये बिल्कुल प्योर है, इसका कोई हाइड्रोजन नहीं बना हुआ है। इसका मतलब हम इस तरीके से इसका यूज़ करके हम पता लगा सकते हैं कि सी टर्मिनल पर कौन सा अमीनो अम्ल था। अब क्या होगा, ये तो मिक्सचर मिलेगा, है ना, सारे अमीनो एसिड होंगे उसमें एक मिक्सचर होगा, तो इस मिक्सचर से हम इसे कैसे अलग करेंगे, तो क्या करते हैं, कॉलम क्रोमेटोग्राफी करते हैं, कॉलम चलाते हैं। तो एक ऐसे ट्यूब सी होती है, उसके अंदर एक क्या कैटाइन एक्सचेंज पदार्थ भरा होता है, उसके अंदर ये मिक्सचर डालते हैं, तो क्या होगा, इस ट्यूब में यहाँ पर क्या होता है, एक स्टॉपर लगा होता है, नीचे बीकर होता है। तो सबसे पहले जो हमारा अनरिएक्टेड अमीनो एसिड है ना, यानी कि जिसने हाइड्रोजन नहीं बनाया, वो सबसे पहले अलग हो जाता है। तो इस तरह से हम सारे amino acids को अलग करके उसका एनालिसिस या सी टर्मिनल पर जो अमीनो एसिड था उसका एनालिसिस कर सकते हैं, क्योंकि जो सबसे पहले यहाँ बीकर में प्राप्त होगा, है ना, कॉलम में से जो सबसे पहले निकल कर आएगा वो कौन सा होगा, सी टर्मिनल पर जो अमीनो एसिड मौजूद था वो, ठीक है। और इसको अलग कर लेंगे, पहचान लेंगे कि कौन सा अमीनो एसिड था। तो इस तरह से आपको पता चल जाएगा कि सी टर्मिनल पर कौन सा अमीनो एसिड मौजूद था। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि प्राप्त मिश्रण को, प्राप्त मिश्रण को कॉलम, कॉलम में कैटाइन एक्सचेंजर भरकर कॉलम चलाया जाता है, चलाया जाता है, जिसमें सबसे पहले मुक्त एमिनो अम्ल पृथक होता है, जिसे या जिसका, जिसका विश्लेषण कर, जिसका विश्लेषण कर यह पता लगाया जा सकता है, जा सकता है कि सी टर्मिनल पर कौन सा अमीनो अम्ल मौजूद था, अमीनो अम्ल उपस्थित था। ठीक है, तो एक तो ये विधि है हाइड्रोजिनोलाइसिस, केमिकल मेथड है, और इसके अलावा जितनी भी विधि हैं वो एंजाइमेटिक हैं, एंजाइम्स का यूज़ करके पता किया जाएगा। पहले इसको नोट कीजिए, फिर एंजाइम्स मेथड देखते हैं, एंजाइमेटिक मेथड्स। जो दूसरा मेथड हम सी टर्मिनल के लिए यूज़ करते हैं वो है enzymatic method. Enzymatic method, enzyme विधि। एंजाइम विधि में क्या होता है, विभिन्न विभिन्न प्रकार के एंजाइम्स का यूज़ किया जाता है। जैसे, जैसे कि कार्बोक्सी पेप्टिडेज एक एंजाइम होता है, कार्बोक्सी पेप्टिडेज। अगर हम हमारे पास कोई पेप्टाइड चेन दे रखी है, उसमें हम क्या डाल दें, कार्बोक्सी पेप्टिडेज एंजाइम डाल दें, तो वो क्या करता है, वो एक बार में केवल एक ही amino एसिड को अलग करता है, और वो भी कौन सा, सी टर्मिनल। तो ये किस में यूज होता है, c terminal analysis, यानी कि सी टर्मिनल पर जो भी अमीनो अम्ल मौजूद होगा केवल उसको ही पृथक करेगा, बाकी अमीनो अम्लों के साथ कोई छेड़छाड़ नहीं करेगा। तो ये क्या करता है कि केवल सी टर्मिनल वाले अमीनो एसिड को काटता है, है ना। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि यह सी टर्मिनल, सी टर्मिनल पर मौजूद अमीनो अम्ल को पृथक करता है, अतः एक बार में केवल, केवल एक अमीनो अम्ल, एक अमीनो अम्ल पृथक होता है। जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पास कोई पेप्टाइड चेन है, जैसे हमारे पास कोई पेप्टाइड चेन है, ठीक है, क्या है, मैं कैसे लिख रही हूँ इस बार मैं खोल के नहीं लिख रही, मतलब जैसे अभी हमने चेन बनाई थी ना पेप्टाइड चेन, वैसे ही होंगी। मान लो शुरुआत में कौन जुड़ा होगा, एलानिन जुड़ा होगा, फिर ग्लाइसिन, फिर सिस्टीन, फिर ल्यूसिन, और मान लो इसके बाद कौन जुड़ा हुआ है, लाइसिन जुड़ा हुआ है। और इसमें पेप्टाइड चेन में मैंने कौन सा कार्बोक्सी पेप्टाइडेज एंजाइम मिला दूँ, कार कार्बोक्सी पेप्टाइडेज एंजाइम मिला दूँ तो होगा क्या, हम जानते हैं इधर की साइड तो कौन सा अमीनो ग्रुप होता है, तो ये तो कौन सा होगा, ये तो होगा एन टर्मिनल, कई बार देख चुके हैं, है ना। और यहाँ पर जो मौजूद होगा ये कौन सा होगा, सी टर्मिनल। और अभी अभी हमने बोला कि ये एक बार में केवल एक ही बॉन्ड को अलग करता है, और केवल किसको अलग करेगा, जो सी टर्मिनल पर मौजूद होगा, यानी कि इस पेप्टाइड चेन को ये तोड़ देगा, यहाँ से काट देगा, और क्या करेगा, बाकी की पेप्टाइड चेन तो एज इट इज रहेगी, यानी ऐसी जुड़ी हुई रहेगी, G L Y C I S L U, केवल अलग कौन हो जाएगा, लाइसिन अलग कर देगा। लाइसिन को क्या कर देगा, काट देगा, इसको बोलते हैं कट कर देता है। ये एंजाइम्स क्या कर देते हैं, जो बॉन्ड होता है पेप्टाइड बॉन्ड, उसको क्लीव कर देते हैं, तोड़ देते हैं, काट देते हैं। तो ये केवल कहाँ काटता है, सी टर्मिनल पर। तो पहले लाइसिन अलग होगा, उसको अलग कर लिया, फिर ठीक है, फिर दोबारा डालेंगे, फिर एक बार अगली बार में ल्यूसिन अलग होगा, फिर सिस्टीन, ग्लाइसिन, इस तरह से बारी बारी से हम इसका यूज़ करके हर एक amino एसिड को अलग कर सकते हैं, क्योंकि ये एक बार में केवल एक amino एसिड को काटता है, और वो भी कौन सा, सी टर्मिनल पर मौजूद amino एसिड। ठीक है, तो एक तो है कार्बोक्सी पेप्टाइडेज का यूज़ कर सकते हैं हम c terminal analysis के लिए, नहीं तो हम दूसरा amino एसिड यूज़ कर सकते हैं जिसका नाम है, अगला है कीमोट्रिप्सिन। कीमोट्रिप्सिन ये भी सी टर्मिनल में यूज़ करता है, यूज़ होता है, लेकिन ये कोने पर मौजूद अमीनो अम्ल को अलग नहीं करता। ये क्या करता है कि ये केवल एक एरोमेटिक अमीनो अम्ल के राइट साइड पर मौजूद अमीनो अम्ल को काटता है, यानी कि हमें केवल वो पेप्टाइड चेन चाहिए कि जिसमें कम से कम एक एरोमेटिक ग्रुप यानी एरोमेटिक अमीनो एसिड जुड़ा हुआ हो। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि यह एरोमेटिक एमिनो अम्ल के राइट को क्या बोलते हैं, बायां, बायां, दायां, लेफ्ट को क्या बोलते हैं, हाँ हिंदी नहीं पता, राइट लिख लीजिए। राइट साइड पर मौजूद यह एरोमेटिक अमीनो अम्ल के राइट साइड पर मौजूद एमिनो अम्ल को पृथक करता है। कहने का मतलब क्या है, अभी आप समझ जाएंगे जब हम एग्जाम्पल लेंगे। जैसे हमारे पास है एलानिन है, ठीक है, फिर यहाँ पर जुड़ा हुआ है फिनाइल एलानिन, ठीक है, और फिनाइल एलानिन के बगल में जुड़ा हुआ है सीरीन, ग्लाइसिन, सीरीन, ग्लाइसिन, और यहाँ पर जुड़ा हुआ है ग्लूटामिन, ठीक है। तो अब हमने इसमें डाल दिया अमीनो एसिड, सॉरी एंजाइम डाल दिया कौन सा, कीमोट्रिप्सिन। एंजाइम डाल दिया कीमोट्रिप्सिन, और हमारा जो कीमोट्रिप्सिन है वो यहाँ पर नहीं काटता। हम जानते हैं इधर की साइड तो होगा सी टर्मिनल, इधर की साइड होगा एन टर्मिनल, लेकिन काटेगा तो सी टर्मिनल पर, लेकिन कहाँ काटेगा, अगर कोई एरोमेटिक अमीनो एसिड मौजूद है तो उसके बगल में राइट साइड पर काटेगा। तो कहीं पर तुम्हें यहाँ पर एरोमेटिक अमीनो एसिड दिख रहा है क्या इस चेन के अंदर? मुझे तो दिख रहा है भाई, तुम लोगों को दिख रहा है या नहीं? ये है ना फिनाइल एलानिन, नाम में ही फिनाइल आ रहा है, यानी बेंजीन वलय होगी इसके अंदर। तो ये क्या करेगा कि ये पहले तो देखेगा कोई एरोमेटिक अमीनो एसिड है या नहीं, ठीक है, देख लिया इसने चेन में, अरे भाई है एरोमेटिक अमीनो एसिड है, और अब तो ये तब अब रिएक्ट करेगा। अगर नहीं होता तो ये इस पर कोई इफेक्ट नहीं डालता, बिल्कुल चेंज नहीं करता इसको, यानी कहीं से भी नहीं तोड़ता, ये एज it is हमको पेप्टाइड प्राप्त हो जाता। लेकिन अब इसको दिख गया कि एरोमेटिक अमीनो एसिड है। अब ये इसके इसकी दो साइड है, ये वाली राइट साइड है और ये लेफ्ट साइड है, तो कहाँ पर काटेगा, राइट साइड पर, यानी कि यहाँ से बॉन्ड को तोड़ेगा। ये जो पेप्टाइड बॉन्ड है यहाँ से तोड़ेगा, तो ये दो पार्ट में टूट जाएगा। एक पार्ट तो मिलेगा तुमको एलानिन और फिनाइल एलानिन जुड़ा हुआ है, और एक पार्ट में कौन जुड़ा हुआ है, सीरीन, ग्लाइसिन और ग्लूटामिन। इस तरह से ये क्या कर देगा, अमीनो एसिड यानी पेप्टाइड चेन को तोड़ देगा, लेकिन सारे अमीनो एसिड अलग नहीं हुए। अब क्या करना पड़ेगा, यानी कि हमें किसी और एंजाइम्स का यूज़ करना पड़ेगा। तो इस तरह की जो विधियां होती हैं बहुत ज़्यादा कारगर नहीं है, क्योंकि सारे अमीनो एसिड तो अलग नहीं हुए, केवल पेप्टाइड चेन को दो भागों में या हो सकता है दो से ज़्यादा भागों में विभाजित कर दे, हो सकता है और भी अमीनो एसिड हो, ठीक है। ऐसे ही एक एंजाइम यूज़ होता है ट्रिप्सिन। अभी हमने कीमोट्रिप्सिन यूज़ किया है, अब केवल ट्रिप्सिन यूज़ करना है। ट्रिप्सिन एक एंजाइम खाली ट्रिप्सिन भी होता है। अब ये कहाँ पर काटता है, तो ये जो है यह क्षारीय अमीनो अम्ल की राइट साइड पर पेप्टाइड चेन को काटता है, यानी it cuts at the right side of the basic amino acid. यानी कि जो अगर चेन के अंदर कोई बेसिक अमीनो एसिड मौजूद है, जैसे यहाँ पर एरोमेटिक अमीनो एसिड की राइट साइड में काटा था, अब ये किसको काटेगा, बेसिक अमीनो एसिड को ढूंढेगा। ये एरोमेटिक को ढूंढता था और ये बेसिक को ढूंढेगा, जहां पर भी इसको बेसिक दिखेगा उसकी राइट साइड पे क्या कर देगा, ये कट कर देगा। तो मान लो कोई हमारे पास चेन है, एलानिन, ग्लाइसिन, ल्यूसीन, यहाँ पर जुड़ा हुआ है आर्जिनिन, और आर्जिनिन के बगल में जोड़ दिया हमने, मान लो फिर से क्या जोड़ दिया, ग्लाइसिन जोड़ दिया, ठीक है। अब इसमें हमने क्या मिला दिया, ट्रिप्सिन मिला दिया, ट्रिप्सिन एंजाइम मिला दिया। अब ये ट्रिप्सिन किसको ढूंढता है भाई, क्षारीय अमीनो एसिड। और यहाँ सब में क्षारीय कौन सा है, केवल एक ही अमीनो एसिड है, कौन, आर्जिनिन। ये तो मैंने आपको स्ट्रक्चर करवाए थे शुरुआत में अमीनो एसिड के, वहाँ से पता चलेगा कि कौन क्षारीय होता है कौन अमीनो एसिडिक होता है, ठीक है। तो आर्जिनिन सबसे ज़्यादा क्षारीय अमीनो एसिड होता है, इसको दिख गया। अब ये क्या कर देगा, क्षारीय अमीनो एसिड की राइट साइड, ये लेफ्ट ये राइट, कहाँ पर काटेगा, राइट साइड की चेन को काट देगा, तो ये दो भागों में टूट जाएगी, alanine plus glycine plus leucine, और साथ में ये किससे जुड़ी हुई है, sorry, alanine, glycine, leucine, arginine, ये चेन तो अलग रहेगी और ये अलग हो जाएगा। कौन अलग हो गया, ग्लाइसिन अलग हो गया। इस तरह से ये कहाँ काटता है कि ये क्षारीय अमीनो अम्ल की राइट साइड पर काटता है। तो इस तरह से ये एंजाइमेटिक, हम सी टर्मिनल का एनालिसिस करना है तो हम क्या यूज़ कर सकते हैं, हम इस तरह के एंजाइमेटिक मेथड का यूज़ कर सकते हैं। और इस तरह के मेथड यहाँ पर बहुत ज़्यादा कारगर नहीं है क्योंकि ये पेप्टाइड चेन को दो भागों में बांट देते हैं, सभी अमीनो अम्लों को अलग-अलग नहीं कर रहे हैं तो हम नहीं पहचान सकते। बस ये कर सकते हैं कि पेप्टाइड चेन दो भागों में टूट गई, फिर किसी और मेथड का यूज़ करके इन सबको अलग कर लिया, एनालिसिस कर लिया, फिर वापस से इनको जोड़ दिया, जिससे आपको इसका स्ट्रक्चर पता चल जाएगा कि कैसा था पेप्टाइड चेन, इसमें कौन-कौन से अमीनो अम्ल मौजूद थे और किस सीक्वेंस में मौजूद थे। तो यहाँ पर इसी के साथ आपका जो peptides हैं वो पार्ट खत्म होता है, peptides और पॉलीपेप्टाइड सब इसी के अंदर आ गया, ठीक है। अब जो पार्ट शुरू होने वाला है वो है protiens, ठीक है। और protiens का जो पार्ट है वो पूरा थ्योरेटिकल है, अगर मैं ना भी कराऊं तो आप आराम से जो अब बचा हुआ है यानी protiens और nucleic acid वो पूरा थ्योरेटिकल है। आप लोग इतने समझदार हो, थर्ड ईयर में हो कि आप खुद भी पढ़ के उसे कर सकते हो। अगर कुछ काम का होता तो मैं ज़रूर कराती, अगर आप चाहोगे तो मैं करा दूँगी। और मेरी सलाह तो यही रहेगी कि आप थोड़ा और ध्यान दीजिए, तो कुछ सेल्फ स्टडी भी कीजिए, टाइम बहुत कम है, टीचर के भरोसे बैठोगे तो सिलेबस पूरा नहीं हो पाएगा आपका टाइम से। आप भी जानते हो एक अकेला टीचर पूरा सिलेबस नहीं करा सकता, और अब तो आपके शायद टीचर भी आ गए हैं। नोट कीजिए, आगे चल शुरुआत करते हैं हम protiens की। क्या होते हैं protiens? तो जो हमें शुरू करना है वो है प्रोटीन।
ठीक है, प्रोटीन्स हम पहले भी बता चुके हैं। पॉलीपेप्टाइड्स जो पेप, अब जो पेप्टाइड चेन में क्या कहते हैं, अमीनो अम्ल की संख्या 100 से ज़्यादा हो तो फिर वो प्रोटीन की कैटेगरी में आ जाता है। किसकी कैटेगरी में आ जाता है? प्रोटीन्स की कैटेगरी में आ जाता है। अब ये प्रोटीन्स क्या होते हैं भाई? ये जो प्रोटीन शब्द है, हम यहाँ लिख सकते हैं कि प्रोटीन शब्द ग्रीक भाषा के प्रोटियस, किससे लिया गया है? प्रोटियस, आई ओ एस, प्रोटियस शब्द से लिया गया है, लिया गया है, जिसका अर्थ, जिसका अर्थ फर्स्ट, फर्स्ट को हम क्या बोलते हैं? प्रथम, यानी कि जिसका अर्थ क्या होता है? प्रथम होता है। जो प्रोटीन्स जो हैं, ये जो वर्ड लिया गया है प्रोटियस वर्ड से लिया गया है, जो कि ग्रीक भाषा का शब्द है, जिसका मतलब होता है प्रथम। ठीक है, और इसीलिए जो प्रोटीन्स हैं उनको नाम प्रोटीन्स दिया गया है, क्योंकि रासायनिक यौगिकों में जितने भी हमारे बॉडी की जो लाइफ के लिए ज़रूरी है रासायनिक यौगिक, उनमें प्रथम होते हैं ये। तो हम यहाँ लिख सकते हैं प्रथम होता है। और क्या लिख सकते हैं हम? ये लिख सकते हैं कि रासायनिक यौगिकों में ये प्रथम महत्व के होते हैं। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि रासायनिक यौगिकों में प्रोटीन्स प्रथम महत्व के होते हैं, क्योंकि ये जीवन, लाइफ, जीवन के लिए महत्वपूर्ण होते हैं, महत्वपूर्ण होते हैं, है ना। प्रोटीन्स के बिना तो आपकी बॉडी कैसे बनेगी भाई? बॉडी ही नहीं बनेगी, प्रोटीन्स नहीं होंगे, आपका शरीर नहीं होगा, कोई चीज़ नहीं होगी, चीज़ नहीं होगी तो ज़िंदा कैसे रहोगे? तो प्रोटीन्स तो बहुत ज़रूरी हैं, क्योंकि जो जितने भी एनिमल्स हैं, प्लांट्स हैं, उनका जो मुख्य भाग होता है शरीर का, वो प्रोटीन ही होता है। ठीक है, तो यहाँ हम लिख सकते हैं कि सभी जीव जंतुओं के शरीर का मुख्य भाग प्रोटीन्स द्वारा निर्मित होता है। जो सबकी बॉडीज हैं वो मेनली किससे बनी होती है? प्रोटीन से बनी होती हैं। ये सभी जीव कोशिकाओं में पाए जाते हैं, कोशिकाओं में पाए जाते हैं। आपकी हर एक बॉडी सेल में, आपके हर एक बॉडी क्या कहते हैं, जितने भी रिएक्शंस हो रहे हैं एंजाइम के थ्रू, एंजाइम्स भी क्या होते हैं, प्रोटीन्स ही तो होते हैं। ये जितना भी मतलब फॉर्म है, लिविंग नॉन नॉन लिविंग तो खैर नहीं, लेकिन लिविंग जितनी भी फॉर्म्स है वो सब किससे बनी होती है, प्रोटीन से बनी होती हैं। बॉडी की एक एक सेल में प्रोटीन्स पाया जाता है, अगर प्रोटीन्स नहीं होगा तो आपकी जीवन भी नहीं होगा, है ना। तो आपका चाहे कोशिकाएँ हों, शरीर हो, मांसपेशियाँ हों, हार्मोन्स हों, एंजाइम्स हों, जो भी आपके बॉडी के अंदर जो भी रिएक्शंस होते हैं वो सब प्रोटीन्स की वजह से, क्योंकि ये सभी क्या होते हैं, प्रोटीन्स होते हैं। तो प्रोटीन इनका मुख्य भाग है। और अगर हम बॉडी में क्लासीफाई करें कि प्रोटीन से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ होता है क्या, तो सिर्फ एक ही चीज़ होती है बॉडी में प्रोटीन से ज़्यादा इंपॉर्टेंट, वो है न्यूक्लिक अम्ल, जो आप लास्ट में कब पढ़ोगे, ठीक है, या सेल्फ स्टडी से भी पढ़ सकते हो। केवल न्यूक्लिक अम्ल ही हैं प्रोटीन्स के अलावा जिनको हम बहुत ज़्यादा महत्व देते हैं, अदरवाइज प्रोटीन्स के बिना तो आपके मतलब लाइफ, पृथ्वी पर जीवन ही नहीं, क्या कहते हैं, आप जीवन को इमेजिन ही नहीं कर सकते हो, कल्पना भी नहीं कर सकते हो। तो ये तो हल्का सा एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन था प्रोटीन्स का। अब हम देखते हैं प्रोटीन्स कितने प्रकार के होते हैं, वर्गीकरण, क्योंकि ये हर टाइप के प्रोटीन्स होते हैं, है ना भाई। क्या कौन कौन से, मतलब जितने भी एंजाइम्स हैं, हार्मोन्स हैं, ये सब प्रोटीन्स होते हैं। तो प्रोटीन्स का जो क्लासिफिकेशन है, हर एक चीज़ प्रोटीन से बनी है, तो प्रोटीन का क्लासिफिकेशन भी क्या होगा, बहुत वास्ट होगा। तो हम कह सकते हैं, तो अगर हम प्रोटीन्स के वर्गीकरण की बात कर रहे हैं, हेडिंग होगी हमारी अगली, प्रोटीन का वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन। तो क्लासिफिकेशन तो बहुत टाइप से किया गया, बहुत ज़्यादा टाइप से, लेकिन हम यहाँ मेनली तीन टाइप पढ़ेंगे जिनके आधार पर नॉर्मली प्रोटीन्स को क्लासीफाई किया गया है। तो हम यहाँ लिखेंगे कि इनका वर्गीकरण, वर्गीकरण विभिन्न प्रकार से किया गया है, जिनमें से प्रमुख तीन निम्नलिखित हैं। जो इम्पोर्टेंट हैं वो हम अब देख लेते हैं कौन-कौन से हैं इम्पोर्टेंट। तो सबसे पहला वर्गीकरण किया गया है गुणों के आधार पर, गुणों के आधार पर। उन तीन टाइप में से सबसे पहला टाइप है गुणों के आधार पर, on the basis of properties, गुणों के आधार पर। और अगर हम गुणों के आधार पर देखें तो प्रोटीन्स को दो भागों में बांटा गया है। गुणों के आधार पर कितने भागों में बांटा गया है? दो भागों में। तो लिख सकते हैं कि गुणों के आधार पर प्रोटीन्स को दो भागों में बांटा गया है। कितने भागों में बांटा गया है? दो भागों में, ठीक है। हम्म। प्रोटीन्स को दो भागों में बांटा गया है। कौन कौन से दो भाग हैं? दो भाग हैं। पहला है रेशेदार प्रोटीन होते हैं, एक होते हैं रेशेदार प्रोटीन्स जिनको बोलते हैं हम फाइब्रस, फाइब्रस प्रोटीन्स, और दूसरे होते हैं ग्लोब्यूलर, या हिंदी में बोलते हैं जिन्हें गोलाकार प्रोटीन, ग्लोब्यूलर प्रोटीन्स। अब ये ग्लोब्यूलर प्रोटीन्स क्या होते हैं, रेशेदार प्रोटीन्स क्या होते हैं, देखते हैं। पहले इतना नोट कीजिए। वैसे आपने बहुत देखे होंगे रेशेदार प्रोटीन्स, बता सकते हो जहाँ पर आपको रेशे दिखाई दें, कहाँ कहाँ दिखाई देते हैं भाई रेशे? अरे भाई आपके बाल हैं, आपकी स्किन है, ये सब रेशेदार प्रोटीन से ही तो बनी हुई है, तो रेशेदार प्रोटीन यही तो हैं। नोट कीजिए, ठीक है। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे रेशेदार प्रोटीन्स क्या हैं, कहाँ पाए जाते हैं, कैसे होते हैं। तो सबसे पहले हेडिंग हम फर्स्ट डालेंगे रेशेदार प्रोटीन, फाइब्रस प्रोटीन्स, ठीक है। और ये कैसे होते हैं? मजबूत होते हैं। मजबूत मतलब आपके बाल हैं, मजबूत से कहने का मतलब है आपके बाल हैं, पानी से धोते हो ना आप बालों को, क्या गल जाते हैं क्या बाल? नहीं, इसका मतलब ये पानी हो या कोई अन्य विलायक, उनमें क्या होते हैं? अविलेय होते हैं, स्ट्रॉन्ग होते हैं, मजबूत होते हैं। और इनकी स्ट्रक्चर कैसी होती है? नाम से ही पता चल रहा है कैसी होती है, रेशेदार होती है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि ये प्रोटीन्स, ये प्रोटीन कैसे होते हैं? रेशेदार, मजबूत, संरचना युक्त एवं जल तथा अन्य विलायकों में अविलय होते हैं, है ना। आपके नाखून हैं, आपकी स्किन है, क्या पानी डालने से गल जाती है क्या? नहीं गलती ना भाई। तो ये किससे बने हुए हैं? रेशेदार प्रोटीन से ही तो बने हैं। लेकिन अगर आप सांद्र अम्ल डालेंगे, सांद्र अम्ल या सांद्र क्षार डालेंगे तो भाई घुल जाएंगे। आपने देखा होगा ना, एसिड अगर आपके ऊपर डाला जाए तो आपकी स्किन जल जाती है। क्यों? क्योंकि वो सांद्र अम्ल से नहीं बच सकती, पानी वानी से तो बच जाएगी जो नॉर्मल विलायक होते हैं, लेकिन सांद्र अम्ल, तो यहाँ लिख सकते हैं सांद्र अम्ल एवं सांद्र क्षारों में ये विलयशील होते हैं, ये विलयशील होते हैं। सांद्र अम्लों में तो घुल जाएंगे भाई, आपकी स्किन जल जाएगी अगर सांद्र अम्लों में डालें, ठीक है। एग्जाम्पल्स क्या हैं इसके भाई? एग्जाम्पल्स हैं आपके बाल, नाखून, आपके नाखून भी इसी से बने हुए हैं, आपकी त्वचा यानी कि आपकी स्किन, और हड्डियों को मांस मांस पेशियों से जोड़ने वाले, ठीक है, हड्डियों को किससे? मांसपेशियों से जोड़ने वाले रेशे, ईटीसी, ये सभी इसके अंतर्गत आते हैं। और हमारे दूसरा टाइप कौन से हैं? दूसरे टाइप के प्रोटीन्स हैं हमारे गोलाकार, गोलाकार प्रोटीन यानी ग्लोब्यूलर, इन्हें भी आप जानते हो, इनको भी आप जानते हो। कहाँ मिलते हैं भाई? नाम से पता चल रहा होगा, जैसे रेशेदार से पता चल रहा था इनकी स्ट्रक्चर कैसी होती है, रेशेदार होती है, वैसे ही गोलाकार है तो इसका मतलब इनकी संरचना कैसी होगी, गोलाकार होगी। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि ये गोलाकार आकृति युक्त संरचना में पाए जाते हैं। गोलाकार आकृति युक्त संरचना में क्या करते हैं, पाए जाते हैं। और लिख सकते हैं जल तथा अन्य विलायकों, जल तथा अन्य विलायकों के साथ साथ तनु अम्ल एवं क्षारों में भी विलयशील होते हैं, विलयशील होते हैं। मतलब कि ये बहुत आसानी से घुल जाते हैं, अगर पानी में डालो तो तुरंत घुल जाएंगे, पानी में या किसी भी विलायक में। कंसंट्रेट की तो ज़रूरत ही नहीं है, तो तनु में ही घुल जाते हैं, और तनु में घुल जाते हैं तो फिर भाई कंसंट्रेट में तो ज़रूरत है ही नहीं। तो यहाँ पर इसमें कौन कौन से एग्जाम्पल्स क्या है, जो आपकी बॉडी में जितने भी एंजाइम्स होते हैं, तो इसके अंतर्गत कौन आते हैं, एंजाइम्स आते हैं, कई सारे हार्मोन्स जैसे कि इंसुलिन है, ये भी तो एक हार्मोन है ईटीसी। तो इंसुलिन वगैरह ये हार्मोन जो है ये ग्लोबुलर प्रोटीन के उसमें आते हैं, ठीक है। इंसुलिन, एंटीबॉडीज, हीमोग्लोबिन, जो आपकी बॉडी में एंटीबॉडीज होते हैं, जो ब्लड के अंदर हीमोग्लोबिन होता है, ईटीसी, ये सभी किसके अंतर्गत आते हैं? ये सभी गोलाकार प्रोटीन्स के अंतर्गत आते हैं, ग्लोबुलर प्रोटीन्स के अंतर्गत आते हैं। तो पहला वर्गीकरण तो है इनके गुणों के आधार पर कि ये विलय होते हैं या नहीं। तो ये जो विलय नहीं होते, रेशेदार संरचना वाले होते हैं वो होते हैं रेशेदार प्रोटीन, और जो गोलाकार संरचना वाले होते हैं जो जल और अम्लों में तुरंत विलय हो जाते हैं वो कौन से होते हैं? ग्लोबुलर प्रोटीन। तो पहला वर्गीकरण तो ये है। नेक्स्ट जो बाकी के दो वर्गीकरण है वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। अभी के लिए थैंक यू. ट्राई कीजिए बच्चे कि सेल्फ स्टडी से कर लो, क्योंकि अब तो बस केवल थियोरेटिकल पार्ट है, समझाने वाला पार्ट कुछ भी नहीं है इसके अंदर। तो मैं तो अपनी तरफ से ये मान के चल रही हूँ कि ये यूनिट खत्म हो चुकी है, क्योंकि जो जितना भी आपको समझाने वाला पार्ट था, रिएक्शन वाला पार्ट था, वो सारा हो चुका है। अब केवल थियोरेटिकल बचा हुआ है, जो तो आप खुद भी कर सकते हो, छोटा बच्चा भी कर सकता है थियोरेटिकल पार्ट को, ठीक है। तो कोशिश कीजिएगा खुद से कर सकें, क्योंकि मेरी तरफ से तो ये यूनिट फिनिश ही है। Thank you.